Hey guys, welcome back to my channel और मैं sweta आप लोगों का फिर से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं लेके आई हूँ Shag haircut. देख सकते हैं कितना प्यारा कटिंग हुआ है, कितने अच्छे लेयर्स आए हैं। अगर आप मेरे बताए हुए सारे स्टेप्स फॉलो करेंगे तो आप बहुत अच्छे से कटिंग कर पाएंगे, क्योंकि मैंने बहुत ही आसान तरीके से इसे काटना सिखाया है। I hope guys आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा। अगर आप मेरे वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिए, चैनल पर विजिट कीजिए। आपको और भी बहुत सारे हेयर कटिंग वीडियो और बहुत सारे आइडियाज़ आपको एक ही जगह पर मिल जाएंगे। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ईयर टू ईयर पार्टीशन करेंगे और अच्छे से बालों को कंघी करेंगे। आगे के बालों को हम आगे ही छोड़ देंगे जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, और पीछे के बालों पर अब हम कटिंग करेंगे। तो पहले मैं आपको ये दिखा दूं कि आप चाहें तो पीछे के बालों को एक बार में कंघी करके, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, पूरे बालों को एक साथ एकदम ऊपर 90 डिग्री में उठाकर आप सीधा भी अगर कटिंग कर देंगे तो आपका बहुत ही अच्छा कटिंग हो सकता है। बट जो हम लोग स्टेप्स फॉलो करते हैं उसको अगर हम लोग लेके चलेंगे तो हमारा जो भी लेयर्स है बहुत ही प्यारा आएगा, काटने में परेशानी नहीं होगी। क्योंकि आप देख सकते हैं बार बार हमारे हाथों से बाल छूट जाते हैं, प्रॉब्लम होती है। तो आप स्टेप्स बाय स्टेप्स इसे फॉलो करो। तो अब हम सेक्शन निकालेंगे। तो ईयर टू ईयर पार्टीशन जो हमने किया वो हम आगे की तरफ ही रखेंगे। उसके बाद देखिए जो ये क्राउन एरिया होता है ऊपर में हमारा, just ear to ear partition के नीचे, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, वहाँ हम एक सेक्शन निकालेंगे। और सबसे नीचे से जो हमारे बालों की लंबाई है, बस हमें लंबाई छोटी नहीं इसमें करनी, तो उसे हम इसमें गाइडलाइन बनाने के लिए इस्तेमाल करेंगे। नीचे के बालों को और ऊपर के बालों को एक साथ मिलाएंगे, कंघी करेंगे और 90 डिग्री में सीधे ऊपर की तरफ उठाएंगे और सीधा कटिंग कर देंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो एक सेक्शन हमने नीचे का लिया कि ये हमारी लंबाई है, और एक सेक्शन लिया हमने क्राउन एरिया का, ये जो हमारे ऊपर में होते हैं, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। अगर आपको समझ में नहीं आए तो आप प्लीज़ वीडियो ध्यान से देखिएगा। तो देख सकते हैं ये हमारे सेक्शन उठाया हमने और नीचे से बाल लिए, उसको गाइडलाइन निकालने के लिए हमने मिलाया और सीधा कटिंग कर दिया। अब ये हो गया हमारा गाइडलाइन। जो यही गाइडलाइन हमें पूरे बाल कटिंग करने में चारों तरफ जो भी कटिंग होगी यही गाइडलाइन चारों तरफ चलेंगे, ठीक है। अब इसे आगे बढ़ाएंगे, दूसरे स्टेप्स में आएंगे। तो अब हम क्राउन एरिया से थोड़े से नीचे के बालों को इसमें मिलाएंगे। देखिए आप पार्टीशन जो भी करें अच्छे से करें, थोड़े थोड़े बालों को इसमें मिलाएं और तब कटिंग करें, तो आपका बहुत अच्छा कटिंग होगा और बहुत अच्छे लेयर्स आएंगे। तो फिर देखिए हमने उसमें थोड़े से बालों को मिलाया, 90 डिग्री में लेके गई और सीधा कटिंग कर दिया। ध्यान रखिएगा, सीधा कटिंग करने एक बार में आप उसे ना छोड़ें, उसे दोबारा फिर से कंघी करें, उसे एक बार ज़रूर देख लें कि आपका कटिंग ख़राब तो नहीं हुआ है या कुछ छूट तो नहीं गया। तो आप इसे बार बार कंघी करेंगे और देख लेंगे कि सीधा कटिंग है कि नहीं और कोई छोटे बड़े बाल तो नहीं है। देखिए मैं बार बार उसे देख रही हूँ, इसे सीधा कटिंग कर रही हूँ और एजेस को जिगजैग जैसे कर दे रही हूँ। जिगजैग जैसे करना मत भूलिएगा, इससे बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आती है।
और याद रखिए जो भी बाल हम काट रहे हैं उनको आप आगे ही रहने दें, उसको पीछे के बालों में ना मिलाएं, तो मिला देंगे तो आपको सेक्शन निकालने में थोड़ी परेशानी हो जाएगी, तो इसलिए कटे हुए बालों को आगे ही रहने दें और फिर पतला पतला सेक्शन निकालेंगे। जितने बार में ज़्यादा घने बाल हैं तो आप ज़्यादा सेक्शन निकलेंगे, पतले बाल हैं तो कम सेक्शन में भी आप आराम से कटिंग कर लेंगे। तो मैं फिर एक सेक्शन निकाल रही हूँ, उन कटे हुए बालों में मिलाते जा रही हूँ, आप देख सकते हैं वीडियो में। और पूरे को अच्छे से कंघी कर रही हूँ, एकदम बार बार आप बालों को कंघी करेंगे, कहीं भी कोई उलझन नहीं होनी चाहिए बाल में, नहीं तो फिर आपके बाल बराबर अच्छे से कटिंग नहीं हो पाएंगे। तो आप कंघी बार बार करेंगे, ठीक है, कहीं भी कोई गांठें नहीं रहनी चाहिए। देखिए हमारा गाइडलाइन हमें मिल गया, देख सकते हैं। अब बस उससे मिलाते हुए हम सीधा कटिंग कर देंगे। इसमें कोई भी दूसरा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस एक बार आपको गाइडलाइन क्रिएट करना है और उससे मिलाते हुए बस छोटे छोटे सेक्शन निकालने हैं, सीधा 90 डिग्री में लेकर जाना है और एकदम बराबर कटिंग कर देना है। आपको कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है, आप बहुत ही आसानी से कटिंग कर लेंगे। और हाँ, जब कटिंग हो जाए सीधा तो बस ऐसे इसको जिगजैग से ज़रूर काट लीजिएगा, उससे फिनिशिंग अच्छी आती है। अब मैं लास्ट सेक्शन उठा रही हूँ, तो याद रखें लास्ट सेक्शन जो हमारी अब उठेगी उसमें बाल ज़्यादा नहीं कटेंगे, क्योंकि वो लास्ट जो हमारे बाल थे उसी को हमने पहले फर्स्ट बार हमने मिलाया था और उससे हमने गाइडलाइन क्रिएट की थी। तो लास्ट के बाल अब हम मेरे ज़्यादा नहीं कटेंगे, क्योंकि वही तो हमारी गाइडलाइन थी ना। तो आप अच्छे से मेरी बात आप समझ रहे होंगे। देखिए बहुत कम बाल कट रहे हैं नीचे। अगर इस वक्त आपके बहुत ज़्यादा बाल कटेंगे तो आप समझ जाइएगा कि आपकी गाइडलाइन ढंग से नहीं उस समय निकली थी या कटिंग अच्छी नहीं हुई है। तो आप प्लीज़ ध्यान से मेरे वीडियो को देखें, वीडियो स्किप ना करें। आप ज़रूर ध्यान से देखेंगे, मेरे वीडियो को देखेंगे, मेरी बातों को सुनेंगे, समझेंगे तो आप बहुत ही आसान तरीके से कटिंग कर पाएंगे। क्योंकि मैं कोई भी वर्ड ऐसा यूज़ नहीं करती जो कि आपको समझ ना आए। मैं बहुत ही आसान तरीके से आसान भाषा में आपको सिखाती हूँ। तो अब देख सकते हैं पीछे का कटिंग हो गया है। अब बस जितने लंबे छोटे बाल अगर आपको कहीं दिख रहे हैं तो बस उसे कटिंग करके आप सीधा हटा देंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा लेयर्स आया है। ये कटिंग बहुत ही प्यारा लगता है, आप ज़रूर कीजिएगा। अब क्या है कि अब मैं पीछे का जो गाइडलाइन था वो ले रही हूँ। पीछे के जो बाल हमने क्राउन एरिया के काटे थे वही वाले बाल अब मैं इसमें भी मिलाऊंगी आगे के बालों में, और वर्टिकली सेक्शन निकालूंगी। मतलब आप समझ लीजिए सीधा, जैसा कि हम सेंटर पार्टीशन करते हैं, बस हमें वहीं तक निकालना है जहाँ तक हमने फर्स्ट सेंटर पार्टीशन किया था, ईयर टू ईयर पार्टीशन किया था, बस वहीं तक हमें आना है। पीछे के बालों को थोड़ा सा निकालना है, इसमें मिलाना है और बस सीधा कटिंग कर देना है। कुछ नहीं सोचने की ज़रूरत है, बस सीधा जैसा सेंटर पार्टीशन होता है बस वैसे ही करेंगे। छोटे छोटे पार्ट्स हम निकालेंगे, पीछे के बालों में फर्स्ट बार पीछे के बालों में इसको मिलाएंगे और जितने लंबे बाल हैं उसके बराबर में कटिंग कर देंगे। फिर मैं दूसरी तरफ आऊँगी, एक बार तो कटिंग हो गया, अब बस उसी से मिलाते हुए दूसरा सेक्शन निकालेंगे।
मिलाएंगे और बस जितने लंबे बाल हैं उनको एक बराबर सीधा कटिंग कर देंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, और एजेस को जिगजैग जैसे कटिंग कर देंगे। I hope guys आपको मेरा समझाने का तरीका अच्छा लग रहा होगा। अगर प्लीज़ समझाने का तरीका अच्छा लगे तो वीडियो लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, मेरे चैनल पे विजिट कीजिए। आपको और भी बहुत सारे हेयर कटिंग बहुत आसान तरीके से मिल जाएंगे, मेकअप tutorial और बहुत कुछ आपको मेरे चैनल पर मिलेंगे। तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो एक तरफ के हमारे सारे कटिंग हो गए, आप ध्यान से वीडियो देखिएगा, आपको एकदम अच्छे से समझ आ जाएंगे। अब जब हम दूसरी तरफ जाएंगे, क्योंकि हमने सेंटर पार्टीशन करके एक तरफ के बाल अभी कटिंग किए थे, तो अब दूसरी तरफ जब हम जाएंगे तो जिधर के कटिंग हमने कर लिए तो उधर के बालों को थोड़ा सा जिस तरफ कटिंग करना उसमें मिलाएंगे और बस सीधा कटिंग करके हटा देंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। देखिए मैं बस दो बारी में दूसरी तरफ का बाल मैंने कटिंग कर लिया। बस देखिए एक बार अभी कटिंग किया और अब ये दूसरा कटिंग, बस दोनों को अच्छे से कंघी किया। बस ध्यान रखिएगा कि बालों पे कोई भी गांठें ना रहें, बाल आप बार बार कंघी करेंगे और सीधा 90 डिग्री में लेके जाएंगे और उसके बाद बराबर कटिंग कर देंगे, ठीक है। और एजेस को जिगजैग जैसे कटिंग कर देंगे। देखिए ये हमारा कटिंग कंप्लीट है। अब लास्ट फिनिशिंग देनी है, तो लास्ट फिनिशिंग के लिए हम सेंटर पार्टीशन करेंगे, आगे से पीछे तक सारे बालों को आगे की तरफ लेकर आएंगे और एकदम नीचे की तरफ पकड़ेंगे। देखिए जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, एक तरफ के बाल को अब मैं काट रही हूँ, दो उंगलियों के बीचों बीच मैं इन सारे बालों को फंसाऊंगी, एकदम नीचे की तरफ लेके आऊंगी और तिरछा कटिंग। आप मेरे और भी वीडियो देखे होंगे, आपने नहीं देखे तो मैं आई बटन पे लिंक दे दूंगी layer hair cutting का, रेजर hair cutting का, आप ज़रूर देखिएगा। मैं बहुत ही आसान तरीके से मैंने उसमें रेजर hair cutting काटना सिखाया है, लेयर कटिंग काटना सिखाया है, आप उसे भी देख सकते हैं। तो बस लास्ट बालों को एक साथ कंघी करना है लास्ट में और तिरछा कटिंग करना है, उंगलियों के बीचों बीच फंसाना है, फिर आगे की तरफ उंगली को बढ़ाएंगे। अगर काटने में प्रॉब्लम हो रही है तो थोड़ा और आगे की तरफ, और उसके बाद तिरछा कटिंग कर देंगे और एजेस को जिगजैग जैसे कटिंग कर देंगे। आप देख सकते हैं कितना प्यारा लेयर आया है। अगर आप मेरे वीडियो को अच्छे से देखेंगे, ज़्यादा वीडियो स्किप नहीं करेंगे तो आप भी मेरे से अच्छा कटिंग कर पाएंगे। अगर मेरे बताए हुए वीडियो से आपने कटिंग किया तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको कैसा लगा। ये है इनका फाइनल लुक और ये है इनके पीछे का बालों का कटिंग का लुक। I hope आपको पसंद आया होगा। मैं मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, thanks for watching.